इसकी नजरें इतनी तेज होती है कि कोई भी शिकार इसकी तेज नजरों से बच नहीं सकता और इसकी हमला करने की रफतार इतनी तेज होती है कि शिकार को कुछ भी समझने का मौका तक नहीं मिल पाता ऐसे में अगर इगल की लड़ाई खुंखार पक्षी गिद याने वल्चर से हो जाए तो इनमें से जीत किसकी होगी क्योंकि दोनों ही पक्षी आस्मान के सबसे खतरनाक शिकारियों में आते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं